ये बोट की forty one hundred D A sound bar है तो सही, लेकिन एक्चुअली में जब मैंने इसे पहली बार सुना तो मुझे यकीन नहीं हुआ कि ये बोट की साउंड बार है। ये साउंड बार dolby atmos को सपोर्ट करती है और पहली बार बोट ने इस प्राइस कैटेगरी के अंदर अपनी एक साउंड बार लॉन्च करी है। कैसी है ये साउंड बार, मैं बताऊंगा आपको। मेरा नाम है Vineet Malhotra और आप देख रहे हैं बोट की इस dolby atmos soundbar का एक ट्रू व्यू। बताना जरूरी है यार, इसलिए आपको बताता हूं हर वीडियो के अंदर कि गवर्नमेंट के गाइडलाइंस के अनुसार मैंने इस प्रोडक्ट को पहले खुद खरीदा है, उसके बाद इसे यूज किया है, उसके बाद इसका अब आपको ट्रू व्यू दिखा रहा हूं। और दोस्तों, इस वीडियो को बनाने के लिए ना मुझे किसी ने पैसे दिए हैं और ना ही ये प्रोडक्ट। अब आपको बताता हूं सबसे पहले इसकी लुक्स के बारे में, ताकि आप ये अंदाजा लगा पाएं कि बोट की ये साउंड बार क्यों मुझे बोट की जैसी नहीं लगी। ये साउंड बार के अंदर आपको फैब्रिक फील मिलती है दो तरफ, यानी टॉप पे भी और सामने भी। और सामने आपको बोट की एक तरफ और dolby atmos की दूसरी तरफ ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। एक साइड पे आपको इसके कंट्रोल्स भी, यानी बटन कंट्रोल्स भी देखने को मिलेंगे, they are good. और साउंड बार के पीछे आपको कनेक्टिविटी ऑप्शंस मिलेंगी, जिसमें आपको H D M I A R C port, H D M I in port, optical port, aux और यू एस बी पोर्ट भी देखने को मिलेंगे। और ये साउंड बार शायद ब्लूटूथ फाइव पॉइंट ओ या फिर शायद फाइव पॉइंट थ्री सपोर्ट करती है। अब ये मैंने शायद क्यों बोला है, क्योंकि अमेज़न से जहां से मैंने साउंड बार को खरीदा है वहां पे लिखा है ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री और बोट की अपनी वेबसाइट पे लिखा है five point O. Now I am not sure कि कौन सा सही है, बट ब्लूटूथ कनेक्टिविटी की बात करें तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब एक चीज इसमें मजे की है भी और नहीं भी, बट इस साउंड बार के साथ आपको सबवूफर को वायर से कनेक्ट करना पड़ेगा और एक नहीं दो तारों से, और सबवूफर को देनी पड़ेगी पावर, यानी सबवूफर पावर लेगा और वो पावर यहां भी भेजेगा, यानी आपको इस सबवूफर से साउंड बार को पावर देनी पड़ेगी और सबवूफर का जो आउटपुट है उसमें आपको ये साउंड बार में इनपुट करना पड़ेगा। नाउ ये एक वियर्ड कॉम्बिनेशन है जो पहले आपको किसी साउंड बार में मिला नहीं, बट हाँ यार, अब आपको तारे संभालनी पड़ेंगे अगर आपको ये साउंड बार लेनी है तो। मतलब it's a wired subwoofer sound bar that you have to understand. Overall अगर मैं लुक की बात करूं then the look is not that premium. दिखाने की बोट ने बहुत ज़्यादा कोशिश करी है that it is a premium sound bar, उन्होंने फैब्रिक भी यूज़ किया है, बट वो जो फैब्रिक है that is not of very premium quality. But हमें क्या करना है यार, हमें तो ऑडियो सुननी है। ऑडियो टेस्ट सुनाऊं आपको, जल्दी से सुनिए।
Hope for wonders, living life means making blunders. It can make you shatter, you will try to fight the thunder. Trust me no matter what happens, because I will stay by your side in your heart.
Whatever happens, remember that.
अब इस ऑडियो टेस्ट को सुनने के बाद आपको ये पूरी तरह से यकीन हो गया होगा कि ये बोट का ऑडियो सिग्नेचर नहीं है। यानी आप बोट की कोई भी और साउंड बार लेंगे तो आपको ऐसा ऑडियो सिग्नेचर कभी भी नहीं मिलेगा। ये जो बेस आपको मिली इस डाउन फायरिंग सबवूफर से, जिसकी बहुत हद तक लुक्स जे बी एल के सबवूफर से मिलती जुलती हैं, वो बहुत जबरदस्त थी। मतलब बहुत जबरदस्त बेस। ऐसी बेस हमें बोट की साउंड बार में कभी नहीं सुनाई देती। एक्चुअली मैंने थोड़ा गलत बोला, बोट की किसी भी और साउंड बार के अंदर हमें बेस सुनाई देती है, और ये बेस जो हमें फील हुई, जिसमें हमें वाइब्रेशंस तक फील हुई, ये कभी भी महसूस नहीं होती। ये एक बहुत बड़ा और बहुत welcome change है and I love this change in it. ये जो साउंड बार है इसके अंदर भी गजब का कमाल किया गया है। आपको साउंड बार के अंदर मिलते हैं चार ड्राइवर्स नीचे, यानी फ्रंट फायरिंग, लेकिन उनमें से दो फ्रंट स्पीकर्स हैं और दो मिड रेंज स्पीकर्स हैं, और दो स्पीकर्स मिलते हैं अपवर्ड फायरिंग। ये अपवर्ड फायरिंग स्पीकर्स जो है ना, ये आपको दे रहे हैं सराउंड इफेक्ट, ये आपको दे रहे हैं डॉल्बी एटमॉस की डिकोडिंग। You know, मेरा कहने का मतलब ये है कि आपको जो हल्की हल्की ऑडियो टेस्ट में सराउंड सुनाई दी थी, वो वर्चुअल सराउंड ये दो ड्राइवर्स करके दे रहे हैं and they are doing a phenomenal job. ये बहुत शानदार काम कर रहे हैं। एंड you know, एक बार फिर से कहूंगा कि ये बोट की साउंड बार है तो सही, लेकिन आपको लगेगी नहीं, क्योंकि ये ऑडियो सिग्नेचर ही पूरी तरीके से डिफरेंट है। It's a very good and a premium audio signature where you actually get a lot of clarity. आप जब इस साउंड बार को किसी म्यूजिक के लिए भी यूज करेंगे तो भी आपको एक हल्का हल्का वर्चुअल सराउंड मिलेगा। And the reason being very simple, ये जो अपवर्ड फायरिंग ड्राइवर्स हैं ये ऑडियो सिग्नल्स को यानी ऑडियो को ऊपर सीलिंग तक टकरा के जब आपके कानों तक पहुंचाते हैं, then you get a virtual surround, a cinematic kind of experience even in these songs. अब आपको कैसे पता चलेगा ये cinematic experience आ रहा है songs में या नहीं? आपको मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक ऑडियो फाइल्स का लिंक दिया है। वो ऑडियो फाइल्स कौन सी हैं? इस साउंड बार से हमने टेस्टिंग के दौरान बहुत सारे सॉन्ग्स को रिकॉर्ड किया, जो मैं बाकी सभी Dolby Atmos sound bars के, से, के अंदर रिकॉर्ड कर रहा हूं। उन्हीं रिकॉर्डेड सॉन्ग्स को मैंने अपनी ड्राइव पे अपलोड किया और उसका लिंक ऑडियो फाइल्स का मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, ताकि आप उसे क्लिक करके अपने फ़ोन में डाउनलोड करें और उन्हें सुने। कोई ईयरफोन या हेडफोन लगाना, तभी आपको वो मज़ा, वो जो हल्की हल्की सराउंड का जो मज़ा आएगा ना, वो आपको तभी आएगा इस साउंड बार से। And trust me, this is a fantastic sound bar. इसकी ऑडियो क्वालिटी के बारे में आपको एक और बार बताऊंगा, लेकिन पहले आपको मैं इसका एक ऑडियो वीडियो टेस्ट सुनाता हूं, जिसको सुन के मेरे तो गूज़बम्प्स हो गए थे। आपके देखते हैं होते कि नहीं होते।
Have you ever had a dream About your first ride.
Don't try to impress anyone.
अब इसे कहते हैं असली मज़ा। मतलब एक्चुअली में जब आप एक थिएटर में जाते हैं तो आप क्या एक्सपीरियंस करते हैं? आपको बहुत अच्छे डायलॉग सुनाई देते हैं, आपको बिल्कुल भी डायलॉग क्लैरिटी में कोई कमी नहीं होती। You will get this in this sound bar. आपको जो क्लैरिटी है वो किसी भी नोट की बहुत शानदार सुनाई देगी, आपको ये इस साउंड बार में मिलेगा। एक और चीज़ होती है ग्राउंड शेकिंग बेस। जहां पे भी बहुत ज़्यादा बेस है, कोई फाइट सीक्वेंस है, कोई टैंक आ रहा है, कोई गोलियां चल रही हैं, आपको वहां पे जो वाइब्रेटिंग बेस सुनाई देगी, यो महसूस होगी। गलत बोल दिया ना मैंने, सुनाई नहीं देगी, ये बोट की साउंड बार है लेकिन है नहीं, ये आपको जो महसूस होगी, ये जो चीज़ है ना, ये आपको इस साउंड बार में बहुत ज़्यादा महसूस होने वाली है because of this fantastic subwoofer. ये दो सौ वाट की साउंड बार है और सौ वाट सबवूफर की पावर है, यानी इसका आउटपुट ये है। Now understand it, यहां पे ज्यादा फोकस किस पे दिया गया? अच्छी क्लैरिटी और अच्छे वोकल्स पे। उसकी वजह से क्या हुआ, आपको बेस कम आउटपुट होने के बावजूद बहुत अच्छे से सुनाई यानी महसूस देने लगी, आ, होने लगी। अब इसका क्या मतलब है? आप जब अच्छी ऑडियो क्वालिटी सुनते हैं, आपके मिड नोट्स और हाई नोट्स अगर बहुत अच्छे से डिलीवर हो रहे हैं, उनके पास ज़्यादा पावर है, जो कि बोट की किसी साउंड बार में होती नहीं है लेकिन इसमें है, तो आपको बेस भी बहुत अच्छे से महसूस होने लगती है। And let me tell you कि बोट ने इस बार अपर बेस पे नहीं, लोअर बेस पे बहुत ज़्यादा फोकस किया है, because that is how Dolby Atmos sound signatures is. आपको यही dolby atmos का मज़ा जो इस ट्रेलर में मिला, और ये आपको मैंने लिंक दिया है ऑडियो फाइल्स में भी, उसमें भी आप सुनेंगे तब भी आपको यही मज़ा आएगा। ये अमेजिंग है, आपको बिल्कुल सिनेमा हॉल वाली फीलिंग आएगी, and that is my guarantee. अब आपको बताता हूं इसके H D M I in port से आप क्या कर सकते हैं। बोट ने बिल्कुल भी डिक्लेयर नहीं किया कि H D M I in port की क्या कैपेबिलिटीज हैं, लेकिन जब हमने उससे फायर स्टिक फोर के को लगाया और जब फायर ओ एस टीवी में आया तो उसके अंदर मुझे H D R ten, H D R ten plus और डॉल्बी विजन तीनों की सपोर्ट नहीं मिली। यानी इसका मतलब ये हुआ कि बोट की इस साउंड बार के H D M I in port से आपको सिर्फ एच डी पास थ्रू मिलेगा। Now you have to see कि आपकी ये ज़रूरत में आता है या नहीं है। अब प्रॉब्लम तो कोई बात नहीं, but H D R pass through ही होता तो भी मैं इसको कहता फैंटास्टिक फीचर। और अभी तो बहुत सारे फॉर्मेट्स की पास थ्रू आपको मिल रहा है। It's a very very good thing. अब बारी आ गई प्रोज एंड कॉन्स के बारे में, लेकिन सबसे पहले आपको इसका प्राइस बताता हूँ। बोट ने इस साउंड बार को लॉन्च किया ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के अंदर और उसी प्राइस में इसको मैंने भी खरीदा है। आज की डेट में तो इसका वही प्राइस है, लेकिन हो सकता है आपको कम या ज़्यादा में देखने को मिले। इसके लिंक्स मैंने दिए हैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और V M one recommended sound bar list के अंदर भी। उसके अंदर वो सारी साउंड बार हैं जो मैं रिकमेंड करता हूँ और एक भी वो नहीं होगी जिसे मैं रिकमेंड नहीं करता। और प्लीज़ दोस्तों मेरे लिंक से खरीदिएगा, क्योंकि ऐसी साउंड बार्स को खरीद के आप तक ऐसे ट्रू व्यूज़ लेके आना जो ब्रांड तक को पता नहीं है कि उनकी साउंड बार में क्या कैपेबिलिटी है, वो सिर्फ एक ट्रू व्यू में मैं ही कर सकता हूँ। इसलिए प्लीज़ सपोर्ट this channel और मेरे अफिलिएट लिंक को यूज़ करने पे आपका एक रुपया भी एक्स्ट्रा यूज़ नहीं होगा, you know खर्च नहीं होगा। अब आपको सबसे पहले इस साउंड बार के कॉन्स बताता हूँ। I think ये वायर्ड वाला जो कनेक्शन है ना इसका साउंड बार और सबवूफर का, that is not very very happy. मतलब आज की डेट में हम लोग you know wireless subwoofer से भी dolby atmos की डिकोडिंग कर सकते हैं very very easily. In fact ये तीन चार साल पहले से ही बहुत आराम से करा जा सकता है। Boat should have done that. यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त कॉस्ट कटिंग करी गई है इस चीज़ में। दूसरी जगह जो कॉस्ट कटिंग करी गई है वो H D M I A R C port देके, ना कि E A R C two point one port देके। थैंकफुली जो वर्जन है वो बहुत ज़्यादा पुराना नहीं है, वरना आपको एटमॉस की डिकोडिंग नहीं मिलती। ऑब्वियसली उनको पता है, इसलिए उन्होंने थोड़ा सा लेटेस्ट वर्जन आपको ए आर सी पोर्ट का दिया है। That is good. Another thing that I you know did not like is the fabric quality. ये क्वालिटी बहुत ज़्यादा प्रीमियम नहीं है। They wanted to you know make it look like a very premium sound bar. ये ठीक है, थोड़ी थोड़ी दिखती है, लेकिन ये वो चीज़ नहीं है। मेरे पास फैब्रिक की बहुत सारी साउंड बार्स हैं, मतलब मेरे पास एल जी की साउंड बार्स हैं, यामाहा की साउंड बार्स हैं, मतलब they look really really premium. Of course they charge their premium price also, but boat जैसे ब्रांड को ऐसी इनोवेशन करते समय I think थोड़ा सा क्वालिटी का ध्यान रखना चाहिए था। This is slightly hard but it's okay. चलो अब प्रोज बताता हूँ आपको, क्योंकि आप जल्दी से जाने वाले हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस लिंक को चेक करने के लिए जिसमें आपको ये साउंड बार ट्वेंटी थाउजेंड या उससे कम में कॉस्ट करने वाली है। वो बाद में जाइएगा, प्रोज सुनिए। आपको ग्राउंड शेकिंग और वाइब्रेटिंग बेस सुनने को, गलत बोल रहा हूँ, बोट की साउंड बार है ना इसलिए आदत हो चुकी है। ग्राउंड ब्रेकिंग एंड वाइब्रेटिंग आपको बेस महसूस होगी। ये जो महसूस होने वाली चीज़ है that is the real bass. आपको एक्चुअल बेस जो महसूस होगी, जो आपको वाइब्रेट करेगी आपको अंदर अंदर से कि यार ये होती है बेस, इसमें आता है मज़ा। This down firing subwoofer is actually doing a lot of magic. ये एक बहुत बड़ी चीज़ है और मैं बोट की साउंड बार से ये सुन के बहुत खुश हुआ। आपको जो क्लैरिटी मिलती है वो बहुत ज़्यादा अच्छी मिलती है because of very very good drivers, और वो स्पेसिफिकली डिजाइन करे गए हैं एक फ्रंट फायरिंग, सॉरी दो फ्रंट फायरिंग और दो मिड रेंज ड्राइवर्स। ये दो मिड रेंज ड्राइवर्स आपको मिड नोट्स को बहुत शानदार तरीके से डिलीवर करते हैं।
And जो अपवर्ड फायरिंग ड्राइवर्स हैं ये करते हैं एक सराउंड का बहुत तगड़ा, बहुत ही वर्चुअल सराउंड का एक ऐसा एहसास जिसमें आप एक्चुअली में फील करेंगे यार हम एक सिनेमा हॉल, छोटे सिनेमा हॉल में बैठे हैं अपने रूम के अंदर बना के। Now that is a very very happy experience when you get it. इसलिए मुझे ये साउंड बार बहुत अच्छी लगी। ठीक है, I would have loved a few more things in this, थोड़ी सी ट्यूनिंग और बेटर हो सकती थी, but I have no complaints whatsoever in this price. I think this is a very very good sound bar. और आप में से जो भी लोग एक Dolby Atmos sound bar twenty thousand rupees के आसपास ढूंढ रहे हैं, एक अच्छी बेस वाली sound bar, this is the one to go for. जल्दी से जाइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके लिंक्स दिए हैं, और आप मुझसे अगर कुछ पूछना चाहते हैं इस साउंड बार के बारे में डेफिनेटली पूछ लो यार, आपको कमेंट सेक्शन दिया है उसमें पूछो, और ये भी बताना कि कैसा लगा आपको ये वीडियो। ऑडियो फाइल्स को ज़रूर सुनना क्योंकि उसी से आपको आइडिया लगेगा। और हाँ, मेरे कंपैरिजन्स आ रहे हैं बहुत सारे साउंड बार के, आपको पता है, मैं बता रहा हूँ ना आपको, अब पता चल गया, इसलिए वो कंपैरिजन्स को भी देखना बिल्कुल मत भूलना। एक बहुत बढ़िया dolby atmos soundbar का भी कंपैरिजन आने वाला है, उसे भी ज़रूर देखिएगा, मिस बिल्कुल मत करिएगा। और हाँ, अगले वीडियो के लिए वेट ज़रूर करना क्योंकि ऐसे ट्रू व्यूज़ आपको सिर्फ Vineet Malhotra ही दिखा सकता है। अगले वीडियो में मिलता हूँ आपको। Thank you very very much.